Hello everyone, आपका इस वीडियो में स्वागत है। अभी recently Ujjivan small finance bank के लेटेस्ट क्वार्टरली रिपोर्ट्स आए हैं और एक मार्केट में एक मिक्स्ड रिएक्शन है। कोई बोल रहे कि बहुत बढ़िया रिजल्ट है, कोई बोल रहे कि बहुत बेकार रिजल्ट है, कोई बोल रहे कि न्यूट्रल रिजल्ट है। आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं डिटेल में ujjivan small finance bank की लेटेस्ट क्वार्टरली रिपोर्ट्स के बारे में और मेरी क्या राय है वो सब जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक पूरा देखना। बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। और आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। देखिए, लास्ट के 1-1.5 साल में ujjivan small finance bank ने तकरीबन 300% के उससे ज्यादा परसेंटेज का रिटर्न दिया है अपने शेयर होल्डर्स को। सिर्फ 1 से 1.5 साल, शायद 15 महीने में इतना दे दिया। अब होता क्या है, जब इतना ज्यादा यूफोरिया होता है स्टॉक में तो यहाँ पे जो रिटेल इन्वेस्टर्स है वो ऊपर खरीद लेते हैं। मतलब वो क्या तकरीबन 50 रुपए यहाँ पे आप देख सकते हैं, 50 से 60 रुपए के बीच में ले लिया होता है और मेनली 60 रुपए के आसपास उन्होंने परचेस कर लिया होता है, बिल्कुल ऑल टाइम हाई पे। और जब वहां से गिरता है 15-20% तो वहां पे पैनिक सेलिंग होती है और फ्रस्ट्रेशन में वो बेच बाच के और वहां वो नाखुश हो जाते हैं। देखिए, बाइंग ऑन टॉप कोई ज्यादा बड़ी दिक्कत नहीं होती अगर आपको पता है कि आप क्या कर रहे हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर एक सेक्टर जो बुल रन में जा सकते हैं या फिर उसकी बहुत अच्छे फंडामेंटल्स है, वो पूरी सेक्टर बहुत बढ़िया कर रही है और उसका लीडिंग स्टॉक जो मुझे लगता है Ujjivan small finance bank leading stock है। ऐसा बहुत लोग मुझसे डिसएग्री कर सकते हैं कि AU small finance bank हो सकता है यहाँ पे स्मॉल फाइनेंस बैंक सेक्टर में, पर मुझे लगता है कि ये जो बुल रन देगा जो स्मॉल फाइनेंस बैंक सेगमेंट का, वो उज्जीवन ही देगा। तो क्योंकि फंडामेंटल्स बहुत स्ट्रॉन्ग है, राइट, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी ही बुल रन स्टार्ट करती है। तो मुझे अभी भी लगता है कि अगर आप 55-60 रुपए में बाय कर लेते हो, कोई रिकमेंडेशन नहीं, मैं गलत भी हो सकता हूँ और बहुत मैं गलत हुआ भी हूँ, राइट। बट जब से मैंने स्टॉक के बारे में बताना स्टार्ट किया था जून 2023 से, जब ये चैनल स्टार्ट हुआ था, इस वीडियो में हम देख सकते हैं, तो तकरीबन इस स्टॉक का प्राइस 37-38 रुपए के आसपास था, राइट। अब जाके ये 60 रुपए के आसपास पहुंच गया था। अब तकरीबन फिर भी यहाँ पे 70-80% रिटर्न दिया है, बट यहाँ मैं कोई गारंटी नहीं दे सकता। देखिए, अगले 3 से 6 महीने थोड़ा वॉलेटाइल हो सकता है स्मॉल कैप सेक्टर, राइट। मैंने इस वीडियो में बता रखा है क्यों हो सकता है। अभी जब निफ्टी गिरता है, जब बढ़ता है तो पहले लार्ज कैप बढ़ते हैं और हो सकता है उस दौरान जो स्मॉल फाइनेंस बैंक कंपनीज हैं वहां पे दिक्कत आए, और specially Ujjivan small finance bank, क्योंकि बहुत चढ़ाई करी है अभी, राइट, और वॉलेटिलिटी हो सकती है। बट हम लोग को अगर मल्टी बैगर स्टॉक या मल्टी बैगर सेक्टर में बेस्ट स्टॉक्स चाहिए तो हमें लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना पड़ेगा। अब यार फटाफट से कंपनी की की हाईलाइट्स देख लेते हैं। ग्रॉस लोन बुक बढ़ा है 27%, तो जो मेन बिजनेस है वो 27% से बढ़ा है। टोटल डिपॉजिट्स बढ़े हैं 43% से। रिटर्न ऑन काजा यहाँ पे 44% से बढ़ा है। ग्रॉस एनपीए और नेट एनपीए ठीक है, लास्ट क्वार्टर से नेट एनपीए बढ़ा, लेकिन कितना बढ़ा है 0.03%, कुछ भी नहीं आई है, राइट। ग्रॉस एनपीए यहाँ पे कम हुआ है। कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो 25% है। एम्प्लॉय यहाँ पे बढ़ रहे हैं। यहाँ पे देखने वाली बात है कि कंपनी लगातार एक्सपैंड कर रही है। अब जब एक्सपैंड कर रही है तो कॉस्ट ऑफ फंड्स बढ़ जाते हैं जो कि कंपनी के बड़े हैं। अब नए कस्टमर्स को एक्वायर करने के लिए ज्यादा एग्रेसिव अप्रोच कर रही है ujjivan small finance bank. नई हायरिंग कर रहे हैं, नए ब्रांचेस खोल रहे हैं। कंपनी की कॉन कॉल में लगातार कंपनी बोल रही है कि 35 नए ब्रांचेस खोल दिए हैं।
अगले क्वार्टर में तकरीबन 50 नए ब्रांचेस खोल देंगे। तो यहाँ पे शॉर्ट टर्म में निम परसेंटेज यहाँ पे कम हो सकता है। अगर मैं आपको दिखाऊं तो निम परसेंटेज यहाँ पे कम हुआ है 8.8%, जो पहली बार हुआ है ujjivan small finance bank के केस में। 9.8% था लास्ट ईयर से। उसके बाद भी यहाँ पे नेट इंटरेस्ट मार्जिन बढ़ा है 1616 करोड़ रुपए। पी पॉप यहाँ पे बढ़ा है 941 करोड़ हुआ है, पिछले साल से 37% बढ़ा है। पैट यहाँ पे 652 करोड़, लास्ट ईयर से 31% बढ़ा है। ROA 3.6% जो कि घटा है, कितना घटा है 33 बेसिस पॉइंट। बड़े बड़े कंपनीज ICICI, HDFC bank के 2% का ROA होता है, ROA 29% हुआ है, ये कम हुआ है पिछले साल से 30.2 से, लेकिन I think ये अपने पूरे बैंकिंग सेक्टर में one of the highest, in fact highest यहाँ पे return on equity Ujjivan small finance bank दिखा रहा है। अब यहाँ पे कंपनी गाइडेंस दिया है कॉन कॉल में कि 22% के आसपास में ROE आएगा, और जब पूछा गया कि इतना कम क्यों हो रहा है, कि कंपनी थोड़ा सा अपने आप को रूम दे रही है ग्रो करने के लिए, मतलब जानबूझ के ये अपना गाइडेंस कम बता रहे हैं जिससे कि आगे बढ़ने की संभावना बढ़ जाए, जो कि इन्वेस्टर्स के लिए बहुत अच्छी बात है। अगर आपको वीडियो अभी तक इन्फॉर्मेटिव लग रही है, वैल्यूएबल लग रही है, नॉलेजफुल लग रही है, कुछ नया सीखने को मिल रहा है, तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। अभी बहुत पैनिक का माहौल है हर जगह, तो उनकी यहाँ पे हेल्प हो जाएगी। और अगर आप चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अभी ujjivan small finance bank का निम परसेंटेज इसलिए कम हुआ है because अभी कंपनी सिक्योर्ड बुक की तरफ जा रही है। अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं कि 67% से इंडिविजुअल लोन्स का ग्रोथ हुआ है, MSME जो कि अनसिक्योर्ड बुक है वहां पे डी ग्रोथ हुआ है और नेगेटिव हुआ है, right. Affordable housing 31%, FIG lending 39%, others 13%। तो धीरे धीरे ये अपने आप को सिक्योर्ड बुक की तरफ लेके आ रही है, जो कि अच्छी बात है। जैसे उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक है, वो अपने आप को एग्रेसिवली आगे बढ़ा रही है, वो अनसिक्योर्ड बुक्स में जा रही है, उनका मेन मोटो माइक्रो फाइनेंस है, राइट। बट अब कंपनी जो हमारी ujjivan small finance bank है वो सिक्योर्ड बुक की तरफ जा रही है, थोड़ा निम परसेंटेज कम हो सकता है, लेकिन कंपनी अपने आप को सिक्योर कर रही है, तो ये इन्वेस्टर्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है और ये अच्छी बात है इन्वेस्टर्स के लिए for a long term. Again short term में दिक्कत आ सकती है because company अपने बिजनेस चेंज कर रहे हैं, फंडामेंटल थोड़े चेंज कर रहे हैं। तो एक और आपके लिए लर्निंग यहाँ पे ये है कि अगर आपने जब स्टॉक में इन्वेस्ट किया था तब कुछ अलग उसका बिजनेस एंड फंडामेंटल्स था। फॉर एग्जाम्पल जब ujjivan small finance bank 15 रुपए 20 रुपए थी, तब कंपनी माइक्रो फाइनेंस में एग्रेसिव थी और गांव कस्बों में बहुत ज्यादा अनसिक्योर लेंडिंग कर रही थी। लेकिन आज के टाइम पे अक्टूबर 2023 में जब कंपनी सिक्योर बुक में जा रही है तो आपका थॉट प्रोसेस अब चेंज हो सकता है कि यार जब मैंने बाय किया था तो कंपनी एग्रेसिव थी बहुत ज्यादा, 30-34% की ROE लेके आ रही थी भाई साहब, अब तो 22% गाइडेंस दे रही है कंपनी। तब आप सोच सकते हो कि यहाँ पे एग्जिट कर लेते हैं, जो मैं चाहता था और वो हो चुका है, अब वो कंपनी का वो दिशा नहीं है, अब कंपनी थोड़ा सिक्योर बुक में जा रही है, थोड़ा सेफ थोड़ा सा जा रही है, अब मैं निकलना चाहूंगा तो आप वो कर सकते हो, वो लॉजिकल है, राइट। बट डर के घबरा के निकलना एक स्टॉक से जो कि अभी भी मुझे फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग लगती है, वहां पे आपका conviction is a main role, वहां पे आपका knowledge is a main role. ये तो बात कर ली हमने ईयरली वाइज, अब क्वार्टरली वाइज देख लेते हैं कि 1287 करोड़ से 1391 करोड़, यहाँ पे भी अच्छा खासा इंप्रूवमेंट आया है। और यहाँ पे नेट प्रॉफिट भी 324 करोड़ से 320, हाँ ये फ्लैट है, राइट। हमने समझ लिया फ्लैट क्योंकि कंपनी भी एक्सपैंड कर रही है, कॉस्ट ऑफ फंड्स हाई होंगे कंपनी के, आने वाले टाइम में भी हाई हो सकते हैं। लेकिन कंपनी ने कॉन कॉल में साफ बताया है कि देखो सेकंड क्वार्टर वैसे भी अच्छा नहीं होता, लेकिन लास्ट के थर्ड और fourth quarter is good for small finance bank. अब लॉजिकली सोचो, थर्ड और फोर्थ क्वार्टर में पूरे इंडिया में हर जगह फेस्टिवल होता है। आप north India, south India, west, east, central, हर जगह देखो लगातार एक फेस्टिवल का माहौल रहता है और वहां पे जो गांव एंड कस्बों के लोग हैं उनकी अच्छी खासी अर्निंग्स होती है। और अगर आप यहाँ पे ग्रॉस एनपीए और नेट एनपीए पे देखेंगे तो ठीक है, लास्ट के क्वार्टर से थोड़ा बड़ा है। क्यों बड़ा है? प्रोविजन कवरेज रेशियो थोड़ा कम कर लिया 96% में। अगेन वही वाली बात है कि थोड़ा बैंक एग्रेसिव हो रही है अपने आप को एक्सपैंड करने के लिए, राइट। तो अभी तक के एनालिसिस आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और चैनल पर नया चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। देखिए सारी कंपनियां फिर बैंक्स अपने इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन में बड़ा चढ़ा के बताती है कि हमने ये कर लिया, वैसा कर लिया, यहाँ पहुंच जाएंगे, राइट। तो यहाँ मैं IDFC first bank का क्वार्टरली रिपोर्ट, इस क्वार्टरली रिपोर्ट्स का मैं एक प्रेजेंटेशन खोल देता हूँ। और by the way IDFC first bank का रिजल्ट आ चुका है। अगर आपको वीडियो चाहिए IDFC first bank के पूरे डिटेल में, इस वीडियो में कवर नहीं करने वाला because ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए we want latest updates on IDFC first bank, right. तो यहाँ पे देखिए market opportunity, retail, rural SME loans, IDFC first bank का प्रेजेंटेशन है ये, इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन। तो यहाँ पे कंपनी बोल रही है कि 2023 से FY 2023 से FY 2033 तक 15 गुना का ग्रोथ होना बाकी है। ये IDFC first bank बोल रही है। देखिए IDFC first bank एक यूनिवर्सल बैंक है, वो हर सेगमेंट में, राइट, लेकिन स्मॉल फाइनेंस बैंक सिर्फ गांव एंड कस्बों में ही है। तो अगर दूसरा बैंक कह रहा है कि इतना ग्रोथ है तो आप समझ सकते हैं कि सच में बहुत ग्रोथ है। आपको अगेन कन्विक्शन होना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे बहुत सारे लोगों ने मुझे ये भी बताया कि देखो FIS and DIS भाग रही है। पहली बात तो देखिए प्रमोटर होल्डिंग सेम ही है, और FIS क्यों भाग रही है? Because bond yield ज्यादा मिल रहे हैं यूएस में, तो पैसा निकाले भाग रहे हैं। वो हर मार्केट से, हर शेयर से FIS पैसा निकाल के भाग रही है। DIS यहाँ पे 4.21, ये बहुत कम हुआ है, तकरीबन 50% यहाँ पे DIS ने बिकवाली की है ujjivan small finance bank की। और यहाँ पे आपके जो पब्लिक के पास यहाँ पे शेयर गया है, जो कि अच्छी बात नहीं होती। अगर FIS and DIS बेच के निकलती है और पब्लिक के पास शेयर जाता है, that's not a good sign. अब आप यहाँ पे नेगेटिव हो सकते हैं, बट मैं आपको थोड़ी पॉजिटिव कर देता हूँ। अगर आप यहाँ पे उज्जीवन फाइनेंशियल सर्विसेज का शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो FIS ने यहाँ पे कम किया है, वो तो हर जगह से कम कर रही है, लेकिन DIS ने यहाँ पे बढ़ाया है। मतलब यहाँ पे ujjivan small finance bank से बिकवाली कर रही है और उज्जीवन फाइनेंशियल सर्विसेज खरीदा है। क्यों खरीदा है भाई साहब? यहाँ पे रिवर्स मर्जर हो रहा है, 20% के आसपास का आर्बिट्राज अपॉर्चुनिटी है। तो क्या लगता है DIS जो इंडिया के जो बड़े कंपनीज हैं, म्यूचुअल फंड्स है, इंश्योरेंस कंपनी है, उसका फायदा नहीं उठाएंगे? बिल्कुल उठा रही है। यहाँ बिल्कुल साफ दिख रहा है आपको उठा रही है। और यहाँ पे पब्लिक 55% से 57%, यहाँ पे बहुत कम पब्लिक आई है। आप देख सकते हैं कि पब्लिक का साइकोलॉजी क्या रहती है, वो डर रहे हैं अभी भी कि रिवर्स मर्जर ना हो तो क्या हुआ। ujjivan small finance bank के शेयर्स खरीद रहे हैं, जबकि उनको साफ, मैं कितनी बार बता चुका हूँ, या फिर आपको बाकी न्यूज चैनल या फिर वेबसाइट से दिख गए होंगे कि यार उनके अंदर डर है कि क्या ये रिवर्स मर्जर होगा कि नहीं होगा। बिल्कुल होगा। मैंने इस वीडियो में साफ बताया कि अगर नहीं होगा तो बहुत बड़ा स्कैम हो जाएगा पूरे स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टर्स के साथ, और सबसे बड़ा जो दिक्कत होगा वो उज्जीवन फाइनेंशियल सर्विसेज के प्रमोटर के साथ होगा कि भाई हमारी कंपनी है और तुम मना क्यों कर रहे हो। भाई एनसीएलटी का अप्रूवल आ चुका है, आरबीआई का अप्रूवल आ चुका है, सारी बातें हो चुकी है क्लियर। 3 नवंबर को ईजीएम है और ईजीएम में सारी बातें और क्लियर हो जाएंगी। और कॉन कॉल में कंपनी बोल रही है कि इस फाइनेंशियल ईयर में हमें हमारा करने का प्लान था, मतलब कि Q3 में करने का प्लान था, दिसंबर तक करने का प्लान था रिवर्स मर्जर। अगर नहीं होगा तो नेक्स्ट क्वार्टर में हो जाएगा, Q4 में हो जाएगा, लेकिन होना तो निश्चिंत है, राइट। तब देख सकते हैं कि जो बड़े बड़े इन्वेस्टर्स है, DIIs यहाँ पे 50% के आसपास यहाँ पे शेयर होल्डिंग बढ़ी है DIIs में उज्जीवन फाइनेंशियल सर्विसेज। ये आपको बहुत बड़ा कॉन्फिडेंस देना चाहिए। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है, आपका जो नर्वसनेस है, पैनिकनेस है, थोड़ा कम हुआ होगा। अगेन एक मल्टी बैगर रिटर्न एक लॉन्ग टर्म में बनता है, 5 साल 10 साल लग जाते हैं एक मल्टी बैगर रिटर्न बनने के लिए। तो I hope ये आपको एनालिसिस अच्छी लगी है। अगर आपको एनालिसिस अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा, उन्हें बताइए बहुत नर्वसनेस है अभी स्टॉक मार्केट में, उनके लिए कामनेस का ये इशारा हो सकता है या फिर ज्ञान हो सकता है, आप कुछ भी कह सकते हैं। और चैनल पर नया चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Will see you next video, till then you go and earn freedom. जय हिंद एंड जय भारत।